हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। अगर किसी भी देश का डिफेंस मजबूत नहीं होता है तो उसके आस पड़ोस के देश उस पर अटैक या उसको हर वक्त बुली करते रहते हैं, और अगर सामने वाला देश मजबूत रहता है, उसके डिफेंस काफी स्ट्रांग रहते हैं, तो कोई भी देश उससे उलझना नहीं चाहता है। अगर हम Russia यूक्रेन वॉर की बात करें तो अगर यूक्रेन के पास न्यूक्लियर वेपन होता तो शायद Russia उसके ऊपर अटैक नहीं करता। इन्हीं सब छोटी बड़ी चीजों को देखते हुए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी बीते कुछ सालों में अपने मेक इन इंडिया इनिशिएटिव को काफी प्रमोट किया है, खास करके डिफेंस सेक्टर में। भारत का डिफेंस बहुत हद तक Russia के ऊपर डिपेंडेंट है, लेकिन बीते कुछ सालों में भारत ने अपने डिफेंस डिपेंडेंसी को बहुत हद तक डाइवर्सिफाई किया है। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि किस तरीके से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपने डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर के ऊपर अधिक से अधिक डिपेंडेंट हो रहे हैं और इससे रिलेटेड कुछ और भी बातें। इस वीडियो में आगे बढ़ूं इससे पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। कुछ बातों को बस किताब में पढ़ने में ही ठीक लगता है कि हमें शांति की बात करनी चाहिए, हमें पीस एंड प्रॉस्पेरिटी की बात करनी चाहिए, लेकिन उसके पीछे एक रियलिटी ये भी है कि अगर यूएस के पास या यूएस मिलिट्री या इनके ओवरऑल डिफेंस इतना स्ट्रांग नहीं होता तो यूएस को वो इंपॉर्टेंस नहीं मिलता जो यूएस को आज मिलता है। तो अपने देश को सिक्योर करने के लिए और अपने देश का पूरे दुनिया भर में डोमिनेंस को करने के लिए, एस्टैब्लिश करने के लिए कहीं ना कहीं आपको अपने डिफेंस पे बढ़ चढ़कर खर्च करने होंगे। अगर वही हम बात करें China और भारत के खर्च में तो आप साफ देख सकते हैं कितना बड़ा डिफरेंस है। साल 2022-23 में China ने खर्च किया 296 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स और हमारा स्पेंडिंग है सिर्फ 83.6 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स। इसमें कहीं से अगेन कोई दो राय नहीं है कि China का जो जीडीपी है वो हमसे अधिक है, लेकिन फिर भी अगर आप थोड़े से इतिहास के पन्ने को पलटेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि भारत में कैपेबिलिटीज काफ़ी है, लेकिन जो सबसे बड़ा एक डिफरेंस क्रिएट हो जाता है वो हो जाता है कि स्टेट और सेंटर मिलके एक प्रॉपर कोऑर्डिनेशन नहीं बनाते हैं, और जब भी हम रिसर्च एंड डेवलपमेंट की बातें करते हैं तो कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट होता है। मैं जब सेंट्रल गवर्नमेंट कह रहा हूं तो यहाँ पे कोई भी पॉलिटिकल पार्टी या पार्टी सेंटर में हो सकते हैं। बहुत बार ऐसा भी देखा गया है कि सिर्फ और सिर्फ अपने पॉलिटिकल कारणों के वजह से सेंटर और स्टेट में एक सिचुएशन ऑफ कॉन्फ्लिक्ट बना रहता है, जिसके कारण क्या होता है कि जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट में, जो एजुकेशन में, जो इंफ्रास्ट्रक्चर में खर्च होने चाहिए वो हो नहीं पाते हैं। एज अ रिजल्ट इसका impact as an country India को होल उठाना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं यूएस की, तो यूएस बढ़ चढ़कर अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसे खर्च करता है। तो जब वो अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसे खर्च करता है तो उसके बाद जो उसके पास प्रोडक्ट्स आते हैं उस प्रोडक्ट्स को वो बेचता भी है। मैं एक बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल रखना चाहूंगा इसराइल के बारे में कि नॉर्मली हमें ये मालूम है कि इसराइल और पाकिस्तान के संबंध काफी खराब हैं, लेकिन one of the highest expander में इसराइल आता है जो अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट में खूब पैसे खर्च करता है। बहुत सारे ऐसे स्पाइंग सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करता है पाकिस्तान जो कि डायरेक्टली इंपोर्ट किया गया है इसराइल से। तो इस चीज को आप समझिए कि अगर कोई देश आपके देश का ही सॉफ्टवेयर इस्तेमाल कर रहा या किसी भी तरीके से अगर आपका वेपन्स इस्तेमाल कर रहा तो वो कभी भी आपके खिलाफ नहीं जा सकता है। और यूएस हर वक्त हमें कहीं पे भी दुनिया भर में कॉन्फ्लिक्ट हो वो इसलिए दिखता है क्योंकि वो बढ़ चढ़कर अपने वेपन्स को दुनिया भर को बेचता है। बहुत सारे ऐसे वेपन्स है जो भारत के पास और पाकिस्तान के पास दोनों है जो कि दिया गया है यूएस के द्वारा। तो कहने का मतलब है कि चाहे भारत लड़े या पाकिस्तान लड़े, यहाँ पे जो सबसे बड़ा बेनिफिशियरी निकल के आएगा इन टर्म्स ऑफ वेपन वो यूएस ही निकल के आएगा। और उसके बाद देख सकते हैं हम फ्रांस है, Russia है, China है। China भी बीते कुछ सालों में बढ़ चढ़कर अपने वेपन्स को वो बेचना शुरू कर रहा। SIPRI के द्वारा एक लेटेस्ट रिपोर्ट पब्लिश किया गया है जहां पे ये बताया गया है कि भारत चौथे नंबर पे है अपने defense में खर्च करने पे, लेकिन अभी भी भारत का जो defense एक्सपेंडिचर है वो काफी कम है। इसके बहुत सारे वजह होते हैं। एक तो नो डाउट कि भारत का जो इकॉनमी है, जीडीपी है, ये इतना या कह ले कि यूएस या China के बराबर नहीं है, लेकिन इसका कहीं से मतलब नहीं है कि हम यूएस या China से कमजोर हैं। फॉर टाइम बीइंग ये रियलिटी है कि हम उनसे पीछे हैं। अगर स्टेट्स और सेंटर मिलके अगर वेल प्लान तरीके से अगर हम काम करें तो भारत के सभी स्टेट्स में वो क्षमता है कि हम अपने एक्सपोर्ट को कम से कम दो गुना तो बढ़ा ही सकते हैं। इसी बीच जो बहुत सारे defense एक्सपर्ट्स हैं उनका ये मानना है कि जिस तरीके से भारत अपने मिलिट्री पे खर्च कर रहा ये काफी कम खर्च है। अब इस चीज को हमें थोड़ा सा न्यूट्रल पर्सपेक्टिव से समझना है। वो ये समझना है कि कहीं पे भी अगर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होता है या मिलिट्री पे एक्सपेंडिचर होता है तो इसका कोई रिटर्न नहीं आता है। कहने का मतलब है कि अगर मैं भी कहीं पे अगर सौ रुपया invest करता हूं तो मैं सोचूंगा कि मुझे उस सौ रुपये से कितना बेनिफिट मिलेगा। अब क्योंकि भारत एक बहुत बड़ा देश है इसलिए हमें अलग अलग फील्ड में, अलग अलग सेक्टर में अपने पैसे को invest करने होते हैं। तो कितनी बार क्या होता है कि आप किसी एक फील्ड का पैसे में शॉर्टेज करके किसी दूसरे फील्ड में आप invest करते हैं, फिर वैसे ही किसी दूसरे का आप किसी तीसरे में invest करते हैं, और उसके बाद बहुत सारे सर्कमस्टांसेस हो जाते हैं, जैसे कि कोविड आ गया बीच में, फिर Russia यूक्रेन का वॉर हो गया। तो इसके कारण क्या होता है कि जो आपका सप्लाई चेन होता है वो डिसरप्ट होता हो जाता है। एज अ रिजल्ट जो बजट आप एलोकेट करके रखे होंगे पहले, वो बजट में काफी उतार चढ़ाव हो जाता है। तो एज अ रिजल्ट जितना प्रॉपर खर्च करना चाहिए उतना प्रॉपर खर्च आप कर नहीं पाते हैं। बीते कुछ सालों में जब से मोहम्मद बिन सलमान संभाले हैं Saudi Arabia को, तब से Saudi Arabia भी बढ़ चढ़कर वेपन्स खरीद रहा है यूएस और इसराइल दोनों से। जो SIPRI की रिपोर्ट में जो चीज मुझे सबसे अच्छी लगी वो ये लगी कि पहले क्या था कि हम डायरेक्टली डिपेंडेंट थे फॉरेन बायर्स के ऊपर। कहने का मतलब है चाहे वो Russia हो गया, चाहे वो यूएस हो गया या फ्रांस हो गया। लेकिन पिछले साल जो हमने खर्च किया अपने defense पे, उसका 75% जो हमने खर्च किया वो भारत की जो कंपनी थे उसको हम लोगों ने प्रोजेक्ट दिया। कहने का मतलब है फॉर एग्जाम्पल अगर मैं ये मान लूँ कि पिछले साल हम लोगों ने सिर्फ सौ रुपये खर्च किए अपने defense के ऊपर, तो उसमें से 75 रुपीज जो था हम लोगों ने भारत के जो defense manufacturing companies था उनसे सामान खरीदा। तो इसका ये मतलब होता है कि फॉर एग्जाम्पल कि अगर आप किसी भी एक प्रोजेक्ट पे 10-12 फेल हो जाते हैं तो फिर भी उस फेलियर से भी बहुत सारे हमारे पास एक्सपीरियंस होते हैं जो हम सीखते हैं। और उसके सबसे बड़ी बात क्या होता है कि हम सेल्फ डिपेंडेंट होते हैं, ना कि हम Russia के ऊपर या, या तो हम फ्रांस के ऊपर या तो हम यूएस के ऊपर हम डिपेंडेंट रहेंगे। और जब भी कोई देश किसी भी देश से जब वेपन खरीदता है तो उसमें बहुत सारे नियम कानून होते हैं, प्रोटोकॉल्स होते हैं जिसका हमें फॉलो करना होता है। तो कहने का मतलब है कि जितना ज़्यादा कोई भी देश किसी के ऊपर डिपेंडेंट रहेगा उतना ही ज़्यादा सामने वाला आपको डोमिनेट करने का कोशिश करेगा। अगर हम बहुत नहीं तो अगर हम फिर भी अगर 300 से लेकर 400 साल पीछे अगर हम इतिहास में जाते हैं तो हमारे पास ऐसे मल्टीपल डॉक्यूमेंट्स मिल जाएंगे, ऐसे मल्टीपल प्रूफ्स मिल जाएंगे जिसको देख के हम कह सकते हैं कि भारत किसी टाइम पे सिर्फ और सिर्फ एक्सपोर्ट किया करता था और इंपोर्ट के नाम पे शायद ही हम कोई चीज़ लिया करते थे। तो ये भी हमें याद दिलाता है कि भारत में कितना कैपेबिलिटीज है। और इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए जो हमारे प्रेजेंट डिफेंस मिनिस्टर है राजनाथ सिंह सर, वो कहते हैं कि 2028-29 तक हम भारत का जो डिफेंस एक्सपोर्ट है उसे हम लगभग कुछ 6 बिलियन तक पहुंचाने का हमारा इरादा है, यानी कि हमारा टारगेट है। उसके बाद एक बहुत ही गजब का फेनोमेना देखने को मिला है Russia यूक्रेन के वॉर में, जहां पे ड्रोन का इफेक्टिवनेस को काफी अच्छे तरीके से रियल वॉर में एनालाइज किया गया। अब वैसे तो ड्रोन के अपने अलग-अलग फायदे होते हैं, लेकिन जो सबसे बड़ा बेनिफिट होता है वो ये होता है कि ड्रोन किसी भी एरिया में जाके उस एरिया को मॉनिटर कर लेता है। फॉर एग्जाम्पल अगर पोजीशन ए पे हमारे फोर्सेस स्टेशन है और हमें वहां से 5 किलोमीटर आगे हमें देखना है, मॉनिटर करना है, तो नॉर्मली क्या होता है कि हमारे फुट पेट्रोलिंग सोल्जर्स वहां पे जाते हैं तो चांसेस काफी हाई होते हैं कि उस एरिया में लैंड माइंस वगैरह रहे। लेकिन ड्रोन की मदद से क्या होता है कि उस एरिया को बहुत कम टाइम में उसको देखा जा सके, उसे समझा जा सके, और उससे भी बड़ी बात कि यहाँ पे ह्यूमन कैजुअलिटी होने का चांसेस नहीं होता है। तो ऐसे छोटे बड़े बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जो हमें बताता है, सिखाता है कि जितना ज़्यादा डिफेंस हमारे खुद के हाथ में रहेंगे उतना ही ज़्यादा हम दूसरे के ऊपर कम डिपेंडेंट होंगे। तो अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो एक तो सबसे अच्छी बात है कि भले हमारे इंडिजियस कंपनी उस हिसाब से या उतना इफेक्टिव डिफेंस सिस्टम प्रोड्यूस ना कर पाए जितना इफेक्टिव यूएस या फ्रांस की कंपनीज करते हैं, लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि किसी भी जगह पे पहुंचने के लिए उसके पहले बहुत सारे छोटे-छोटे स्टेप्स होते हैं जो कि इक्वली इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर आज China यूएस को थ्रेटन करता है या डायरेक्ट उसका कॉम्पिटिटर है तो उसके पीछे का भी वजह है कि बहुत सालों तक China अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट में इन्वेस्टमेंट किया है और इनफैक्ट आज भी इन्वेस्टमेंट कर रहा है। तो इन सब देशों का एग्जाम्पल को देख के पढ़ के हम समझ सकते हैं कि जो भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये फैसला किया कि हमारे डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर पे भरोसा करना चाहिए, वो सच में काफ़ी पॉजिटिव स्टेप है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.